फीजी जोकी आधिकारिक रूप से रिपबलिक अव फीजी के नाम से जाना जाता है। यह दक्षिन प्रशांत महासागर के मिलानेशिया में एक ब्वीप देश है। यह प्रशांत महासागर के भीतर 7,056 वर्ग मील में फैला है। सन 1970 में इस देश को ब्रिटेन से आजादी मिली थी। फीजी अपने समुदरी तट और खजूर के पेड़ों के लिए भी प्रसिध है। यहां के लोग फिजिन, अंग्रेजी और फीजी हिंदी भाशा बोलते हैं। सुआ यहां की राजधानी है। दोस्तों, आपका स्वागत है। फैक्टो न्यूज हिंदी पर ऐसे ही अन्फॉर्मिटव वीडियो देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेर और लाइक करें। आपके एक लाइक और शेर से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम ऐसी ही और बहतरीन वीडियो बना सके। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों डक्षिन प्रशांत में स्थित, फीजी एक द्वीप समूह देश है, जो न्यूसीलेंड के उत्तर में लगभग 1300 मिल की दूरी पर है। फीजी ने ब्रिटिश सामराज्य से 96 साल बाद 1970 में स्वतंत्रता प्रापत की थी। और फीजी की राजधानी और फीजी के द्वीप पर सबसे बड़ा शहर सुवा है। फीजी की जन संख्या 2013 के अनुसार लगभग 8,96,758 है। दोस्तों फीजी में प्रमोको द्योग टूरिजम और चीनी है। और साथ ही फीजी के एक्सपॉर्ट में वस्त्र, सोना, लकड़ी और मचली भी शामिल है। और फीजी की मुद्रा फिजन डॉलर है। और क्या आप जानते हैं। फीजी में अभी भी करीब 40 प्रतिशत के पास ही बिजली उपलब्ध है। फीजी के सबसे सफल खिलाडियों में से एक पेशिवर गोल फर विजय सिंग हैं, जो तीन प्रमुक प्रतियोगिताओं के विजेता हैं। फीजी में रगबी यूनियन सबसे लोग प्रिया खेल है। दोस्तों फीजी में 322 द्वीप हैं और 500 से अधिक छोटे द्वीप हैं। फीजी में ज्यादातर लोग हिंदू और क्रिश्चन हैं। फीजी में ज्यादातर लोग भारतिय हैं। यहाँ पर आपको ज्यादातर उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग मिलेंगे। और शायद आपको न पता हो, फीजी का पारम पर एक पदार्थ कावा है, और कहा जाता है कि प्राचीन फीजी में रहने वाले आदिवासी आदम खोर थे, हाला कि वो युद्ध में मरने वाले लोगों का ही मास खाते थे, कुद्रती तौर पर मरने वालों का नहीं खाते थे. यहां के लोगों को अपना खाना पारम पर एक तरीके से ही पकाना पसंद है, और दक्षिनी गोलार्थ में सबसे बड़ा हिंदू मंदिर नाडी में स्थित श्री शिव सुब्रमन्य मंदिर है, दोस्तों यहां के दो प्रमुख गूई, विटी लेवू और वनुआ लेवू लगभग 8,83,000 की आबादी का 87 प्रतिशत हिस्सा है, फीजी की सिगार्टों का नदी 75 मील लंबी है, और यह फीजी के अंदरूनी हिस्सों से होकर जाती है, भारत के अलावा फीजी ही ऐसा देश है, जहां हिंदी को राजभाशा का दर्जा प्राप्त है, वहां की 40 प्रति शेयर करें